नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी मित्रों का एक बार फिर से chanakya niti के एक और ज्ञानवर्धक और महत्वपूर्ण वीडियो में। दोस्तों, ऐसा कहा जाता है कि एक स्त्री किसी भी घर को स्वर्ग और नरक में बदल सकती है। स्त्री को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, इसलिए एक स्त्री जो भी करती है उसका असर पूरे घर पर पड़ता है। दोस्तों, आपने ये कहावत तो सुनी होगी कि किसी भी पुरुष की सफलता के पीछे एक स्त्री का हाथ होता है, वो चाहे माँ बहन या फिर पत्नी के रूप में भी हो सकती है। ऐसे ही chanakya niti में बताया गया है कि कुछ काम ऐसे हैं जिन्हें औरत के द्वारा करने पर एक पुरुष की प्रगति प्रभावित होती है। इसलिए chanakya niti में कुछ कामों को औरतों को ना करने को कहा गया है। यदि वो काम स्त्रियां करती हैं तो परिवार में गृह कलह और संकट उत्पन्न होते हैं। दोस्तों, हमारे भारतीय समाज में एक स्त्री से यह आशा की जाती है कि वो परिवार की मर्यादा को बनाकर रखे और यदि वह उस मर्यादा को लांघती है तो परिवार को बर्बाद करने का कारण बनती है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको आचार्य चाणक्य के द्वारा बताए गए ऐसे चार कामों के बारे में बताएंगे जिन्हें औरतों को करने से रोकना चाहिए, नहीं तो पूरा घर हो जाता है तबाह हो बर्बाद। किस प्रकार से, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से। दोस्तों, कृपया आप सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप लाइक करना भूल जाते हैं। और रोजाना इसी प्रकार के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए। अब चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। दोस्तों, नंबर 1 है शराब पीना। दोस्तों, शराब किसी भी इंसान के लिए हानिकारक होता है, फिर चाहे वो स्त्री हो या पुरुष। शराब एक बसे बसाए घर को उजाड़ देती है। वैसे भी शास्त्रों में शराब पीना राक्षसों का गुण माना गया है। एक स्त्री को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है। ऐसे में यदि घर की लक्ष्मी ही शराब पीने लगे तो आप सोच सकते हैं उस घर की क्या हालत हो सकती है। हमारे शास्त्रों में महिलाओं के लिए शराब का सेवन बिल्कुल भी निषेध माना गया है। ऐसी मान्यता है कि यदि एक स्त्री शराब पीकर कुछ उल्टी सीधी हरकतें करती है तो समाज की मान मर्यादा को ठेस पहुंचती है, जिसकी वजह से परिवार की बदनामी होती है। इसलिए औरतों को शराब का सेवन भूल कर भी नहीं करना चाहिए।
और मित्रों नंबर 2 है पराए मर्दों से दोस्ती। हमारे भारतीय समाज में लड़के और लड़कियों की दोस्ती को ठीक नहीं माना जाता है। वैसे भी स्त्रियों को पतिव्रता के नाम से जाना जाता है। एक स्त्री अपने पिता, पुत्र व भाई के अलावा और किसी भी पुरुष से बात नहीं कर सकती है। ऐसा करना उनके लिए निषेध माना गया है। माना जाता है कि एक स्त्री का पराए मर्द से दोस्ती करना उनके परिवार के लिए संकट उत्पन्न कर सकता है। इसीलिए अपने परिवार को इस संकट से दूर रखने के लिए उन्हें इन सारे नियमों का पालन करना पड़ता है। इस समाज में कुछ ऐसे पुरुष भी हैं जो सिर्फ अपने फायदे के लिए ही औरतों से दोस्ती करते हैं। ऐसे पुरुषों से स्त्रियों को हमेशा बच कर रहना चाहिए। और दोस्तों नंबर 3 है पति से अलग रहना। दोस्तों हमारे समाज में एक स्त्री की पहचान एक पुरुष पर निर्भर करती है। जब एक स्त्री की शादी होती है तो उससे यह आशा की जाती है कि वो अपने ससुराल में सुखी पूर्वक रहे। इसके साथ ही वो अपने पति और सास ससुर की सेवा करे। उस स्त्री से यह भी आशा की जाती है कि ससुराल में उसके साथ कुछ भी हो जाए लेकिन उसे अपना ससुराल छोड़कर नहीं जाना चाहिए। अक्सर ऐसा होता है कि पति पत्नी के बीच किसी बात को लेकर कहासुनी हो जाती है। ऐसे में कुछ स्त्रियां अपने पति का घर छोड़कर चली जाती हैं। हमारे समाज में पत्नी का पति का घर छोड़ना अच्छा नहीं माना जाता। ऐसे में जो स्त्रियां अपने पति का घर छोड़कर अलग रहती हैं उन्हें हमारा समाज चरित्रहीन कहता है। तो मित्रों हमारा आज का ज्ञानवर्धक और नॉलेजेबल वीडियोस बस यहीं तक था।